जय हिंद मित्रों, आज हम पारिष्टियों परियावनर का भाग चाल लेकू परिशित हैं, तो आए देखते हैं, ये नीचे दो अकांस दिये गए हैं, ये कथन और कारण है, कथन है, प्राकृतिक बनस्पत जलबाव का सही सुचकांक है, कारण है, जल प्री पाउधे आद ज जलबाव में पाए जाते हैं, तो प्रीवक्त में थे कौन सा कथन सही है, देखते हैं, इसमें, ए है, ए और आर दोनों सही है, तथा आर सही अस्पच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च पारिश की तंतर में बत्तों के चक्र को क्या कहते हैं ए रासायनिक चक्र विग ब्ूरासायनी चक्र और ड पद्शाप C जीवोम और D निकेत तो इक्यान बेवम देखते हैं कौन सा सही है इसमें भी सही है पारिष की पद्शाप उसे कहते हैं नेक्सट पारिष की तंत्र के जैवी गटकों में कौन उत्पादक गटक है एक आइ बी मोर start of the तो बान बेव हम देखते हैं इसमें डी सही है हरे पौधे जो है यह प्रात्मे कुछ पारिश की तंत में उत्पाद अगटक है नेक्स्ट सरवाधिक सरवाधिक स्थाई पाजगी तंत निम्नांकित में से कौन सा है ए मर्वस्तल बी परवत सी महसागर डी बन तो 93 देखते हैं 93 सी से यह महसागर है पंचानवयों देखते हैं किसी निश्ची छेत में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरन समर्थन कर सकता है कहलाती है यह जन संख्या बी वहां शंख्या या जयो द्रभ्मान का पिरैमिड और डी उपरुक्त में से कोई नहीं तो 95 देखते हैं कौन सा सही है इस नहीं देखते हैं चिपको आंदोलन का इनारा है नेक्स्ट देखते हैं पारिष्की तंत्र में उच्चतब पोसर अस्तर प्राप्त है ए साकाहरी भी मांसाहरी सी सर्वहारी और दी अपगठक तो 97 देखते हैं कौन सा सही है सथानवेवां इसमें सी साहिए सर्व आरी को जो है उचितम पुश्ण अस्तर प्राप्त है नेक्स्ट नेमलेखित में से कौन सा एक कृत्रिम पारितंत्र है एतालाब भी खेत सीबन और डी उप्रिक में से कोई नहीं तो अठानवेवां देखते हैं कौन सा साहिए इसमें बन एक कृतिम पारितंत्र है नेक्स देखते हैं इसमें खेत जो है खेत ग्रतिम पारितंत्र है इसमें बी साहिए खेत देखते में खाद जाल में उर्जा होता है एक दिसी दगroph सवा में A से एक दिसी होता है नेक्स्ट देखते हैं एक खाद्यस्तर किसके दूसरे खाद्यस्तर में जाने पर उर्जा करहास होता है A 20% C 40% C 80% और D 90% तो सवा कुशन देखते हैं कौं सा है सवा में D से एक 90% का हरास होता है नेक्स्ट देखते हैं खाद्यस्तर के आधार पर जियुदारी होते हैं A मांसाहरी, B मिर्तुप जीवी पाइप, पादप, C साकाहरी, D प्रकास संसलेशी तो 101 देखते हैं कौं सा सही है इसमें D सही है प्रकास संसलेशी होते हैं गास अस्तल पार्ष की तंत्र में संख्या का पिरामिड होता है A. सीधा, B. उल्टा, C. रहखिक, D. अनियमित तो 102 देखते हैं कौन सा सही है, इसमें A. सही है, सीधा होता है नेश्ट, 10 प्रतिसत का नियम देने वाले बैज्यानिक हैं A. ओडम, B. लिन्डेमन, लिन्डेमान, C. टेंसले, D. हेकल तो 103 देखते हैं कौन सा, इसमें लिन्डेमान है, 10 प्रतिसत का नियम मोश्ट हैं आगे एक्जाम के लिए, नेश्ट देखते हैं नियम लिखे, जल वाईवी, कारकों में से कौन पार्थिव, पारिस्की तंत्र पर सबसे कम प्रभाव डालता है A. तापकरम परिवर्तन, B. पौन, C. सूर्य प्रकास धूप की दसाएं और D. है जल की प्रापिता तो इसमें देखते हैं 104 में कौन सा सही है इसमें 4, 104 में B सही है पौन, नेश्ट देखते हैं नुकिली पत्तियों योंग बेदक घहराईयों वाली जड़ों के पाउधों को निम्न में से किसमें बरगी करित किया जाता है A. मरुद भिद, C. आद्रतोद भिद, C. ब. आद्रतोद भिद, C. है समोद भिद, D. है मरुस्थली पाउधे तो इसमें देखते हैं कौन सा सही 105 में इसमें 105 में मरुद भिद उसे कहते हैं तो नेश्ट देखते हैं किसी पारितंत में होते हैं ये उत्पादक बैउन्प ये उप्द्वक उभोगता तता अप गटक बैऊंच विए उत्पादक साकाहरी मानशारी तता अप गटक और डी सी पौधे तथा जन्त D है जयविक तथा अजयविक पदार्थ तो इसमें देखते हैं 106 में कौन से सही है इसमें D सही है जयविक तथा अजयविक पदार्थ जो है पाज़तन्त में होते हैं नेक्स्ट पोर्षण की दिष्टे अपगधक होते हैं A सपोसी, B परपोसी, C मिर्थोप जीवी और D विशम परपोसी तो एक सो शाथवाँ देखते कौन सा सही है इसमें C सही है मिर्थोप जीवी होते हैं नेक्स्ट पार्टंत में मानव है A सरवाहरी, B मानसा आरी, C साकारी, D अपगठक तो एक सो अठवाँ देखते कौन सा सही है इसमें सरवाहरी होता है मानो नेक्स्ट निमलिखित में से कौन सा परियावरण अध्यन का सबसे कम महत्पुन उद्देस है A. परियावनर्ण संबंधी मुद्दों के बारे में जागरूगता का अभिकास करना B. समाज सांस्कृतिक परिवेश के बारे में जिग्यासा पैदा करना C. परियासमरण और याद करने के कौसलों को अरजित करने के लिए बच्चों को अधिक्तम उसर उपलब्द कराना D. सिच्छार्तियों में संग्यानात्मक संबर्धन करना तो एक सो नौवा देखते कौन सा सही है इसमें C सही है प्रत्यास्मरण और याद करने के कौसलों को अरजित करने के लिए बच्चों को अधिक्तम अवसर उपलब्द कराना यह सी सही है इसमें नेक्ष देखते हैं 110 नेमलिखित में से कौन एक विस्व का सबसे विसालतम पारिश की तंत्र है असे समुद्र विघास का मैदान सी बन और टी परबत तो 110 देखते हैं को सासे है इसमें दस्वा में बी सही है थी एक विसर दस्वा में सी सही है बन जो है विसालतम पारिश की तंत्र है next पारिश की तंत्र का उधारण है अबाव बी तालाब सी जल और डी मिर्दा तो 111 नहीं है एप पेड़ पोधे बी जंत सी सूच मिजीव डी प्रसार तो 112 देखते हैं कौन सा है इसमें दी सही है प्रसार जो है जी भी कारग नहीं है नेस्ट सब्कित में उसलिकर नोस्ट है कौन साथ की सब्सेलिक अस्थाई है यह परबत भी मा सागर सी बन और्डी मर्ग स्थल तो 13 देह इसमें वी सए है वह सागर जो है पारिष की तंत का सबसे examples देखते हैं मृततिचीवी, जीव निम्म लिखित में से किस पर निरभर रहते हैं ? तो 14 में देखते हैं इसमें C साइए मृततिच पर अपगगी तंच्तमिल किया जाता है ? समुद्री 206 जल सी स्थली और डी करित्रिम तो 115 देखते हैं कौन से साही है इसमें सी साही है अस्थली नेक्ष्ट देखते हैं वह अस्थान जहां छोटे जन्त दीमक मक्ही केचिवे आद उनके सभाव के अनुसार पाले जाते हैं उसे कहते हैं ए जल जी उसाला बी संग्रहाल है सी टेरे नियम और बी बन डी बन तो 117 हम देखते हैं कौन से साही है इसमें सी साही है टेरे रियम उसे कहते हैं नेक्ष्ट प्रजातियों की उत्पत एक रचना है ए अरस्तु की बी चाल्स डार्विन की सी मेंडल की और डी राबर्ट हुक की एक सो ठार्वा देखते हैं इसमें भी सही है चाल्स डार्विन की ये रचना है नेक्ष्ट देखते हैं निमलिखित में से कौन सा जयो मंडल का अजयवी घटक नहीं है ए प्रोटीन बी म्रिदा सी कवक और डी फास्पोरस तो एक सो निश्वा देखते हैं इसमें सी साही है कवक जो है अजयवी घटक नहीं है नेक्ष्ट इस सीरीज का लास्ट कुईशन मित्रों यदि आप मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे मेरी हरने बीडी को सुचना मिल जाए तो इस सीरीज का लास्ट कुईशन देखते हैं पस्वों की तोचाप पर बीवित पैटर्न डिजाइन ए उनकी सारीजिक सक्त को इंगित करते हैं बी प्रावर्ति प्रकास के कारण होते हैं और इसी है उनकी तुचाप पर बालों के कारण होते हैं और डी है उस जलबाग के कारण होते हैं जिसमें वे रहते हैं तो इस तीरीज का लास्ट कुईशन मित्रों इसमें डी सही है उस जलबाइक कालन होते हैं जिसमें वो रहते हैं धन्य बाद मेरे वीडियो कैसे लगा आप लोग कमेंटे जो लिखेगा धन्य बाद